नमस्कार, INBCN NEWS की खास मुलाकात में मैं क्षितिजा देशमुख आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम बात करेंगे फिल्म के बारे में। जी हाँ, जो कि जिसका ट्रेलर अभी-अभी लॉन्च हुआ है और उसके रिव्यू भी पब्लिक द्वारा बहुत ही आ रहे हैं। और ऐसे फिल्म के बारे में हम जानेंगे जिसका नाम है किल। किल ये धर्मा प्रोडक्शन की नई फिल्म है और किल का ट्रेलर हाल ही में जो है लॉन्च किया गया है, जिसके बाद जो धर्मा फिल्म की, अ, फिल्में होती है उससे ये काफी अलग है, ऐसा मैं नहीं कह रही हूँ, जो रिव्यू आ रहे हैं पब्लिक के उसमें ये कहा गया है। और इस फिल्म के बारे में आज हम जानेंगे पार्थ तिवारी इनसे, जो कि इसमें आप एक रोल, अ, अदा कर रहे हैं, इनका भी एक किरदार है, nagpur से बेसिकली आते हैं। इनके बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो ये थिएटर करते हैं, साथ ही साथ इन्होंने कई हिंदी जो सीरियल्स है उसमें काम किया है और अब ये बड़े पर्दे पर जो है अपनी अदाकारी दिखाने जा रहे हैं। बहुत बहुत स्वागत है पार्थ आपका हमारे स्टूडियो में।
Thank you.
सबसे पहला मेरा सवाल ये है कि ये किल जो मूवी है इसके बारे में बहुत चर्चाएं हैं, आ, रक्षक नहीं राक्षस है ऐसा भी कहा जा रहा है, क्या बताओगे इस फिल्म के बारे में, क्या कहानी है बेसिक?
हम्म। बेसिकली ये कहानी एक कमांडो की है जो ट्रेन में ट्रैवल कर रहे हैं और वो ट्रेन में 40 गुंडे घुसाते हैं, which is a family of goons, और इनके बीच में टसल होता है। वो अपना धर्म निभाते हैं और ये अपना धर्म निभाते हैं।
बिल्कुल।
और एक्शन इस फिल्म का जो है वो पहली बार आप देखने जाएंगे हिंदी सिनेमा में इस तरीके का एक्शन, जो कि क्लोज कॉम्बैट फाइट्स है, बड़ा ही रियलिस्टिक एक्शन है। Uh, so this is all about the film.
बिल्कुल, इसमें, अ, कई नए कलाकार डेब्यू भी कर रहे हैं शायद से, क्या बताओगे कौन-कौन कलाकार इस मूवी में हैं?
जी। जी, लक्ष्य लालवानी है जो डेब्यू कर रहे हैं। पहले वो पूरे सीरियल में आते थे, उसके पहले उन्होंने काफी काम किया है सीरियल्स में, बट, uh, फिल्म का, uh, डेब्यू उनका इस फिल्म से होने जा रहा है किल। साथ ही राघव जुयाल, आप उनको जानते होंगे, uh, क्रॉकरोक्स के नाम से फेमस थे, कॉमिक कैरेक्टर के नाम से उनको जाना चाहता था, लेकिन, uh, इस फिल्म में आप उनका एक अलग ही रूप देखने वाले हैं।
बिल्कुल।
साथ ही आशीष विद्यार्थी हैं, काफी एक्सपीरियंस्ड एक्टर है, और आपको पार्थ तिवारी भी दिखेंगे उसमें।
बिल्कुल बिल्कुल, बड़े पर्दे पर ये आपकी पहली मूवी है शायद से। आ, अब तक जो दर्शक आपको छोटे पर्दे पर देखते आ रहे हैं, अब वो बड़े पर्दे पे देखने वाले हैं। क्या बताओगे किस तरह का किरदार आप प्ले कर रहे हो, क्या बताओगे?
मेरा किरदार है सिद्धि का, जो कि ये 40, अ, गूंज की फैमिली है, उसमें एक, अ, one of the strongest member है, जो कि अपनी फैमिली के लिए कुछ भी कर सकता है। अ, इस तरीके का एक इंसान है और वो भी एक मोटिव के साथ इस फिल्म में लड़ रहा है। और मेरे हिसाब से कौन सही कौन गलत, अ, वो आप मूवी में ज़रूर देखेंगे और ये दर्शक डिसाइड करेंगे। लेकिन इस फिल्म में ये फ़िल्म एक ऐसी फ़िल्म है या कि मेरा किरदार या कोई भी किरदार ऐसा है जो फ़िल्म देखने के बाद लोग डिसाइड करेंगे कि ये अच्छा है या वो अच्छा है।
हम्म। अच्छा, मतलब ये मुझे जानना है आपसे कि आपने अभी तक कई फ़िल्म मतलब रोल निभाए हैं छोटे पर्दे पर।
जी। जी जी।
अब ये फ़िल्म जो आप अ, मतलब ऑफ़र हुई आपको, तो किस तरह की मतलब आप में फीलिंग थी या किस तरह का एक ये था, क्या बताओगे? क्या हु, हुआ था जब ये ऑफ़र आया?
हाँ देखिए वैसे बीइंग एन एक्टर हम लोग ऑडिशंस देते रहते हैं, हमारे स्क्रीन टेस्ट होते हैं अलग अलग तो कास्टिंग में ये बहुत ही फ़ेमस कास्टिंग कंपनी है, मैं वहाँ पर गया।
बिल्कुल।
ये रोल के लिए करीब छः या सात बार मेरा ऑडिशन हुआ अलग अलग सीन्स के स्क्रीन टेस्ट हुए। एंड उन्होंने मुझे बताया एंड फिर बोला कि धर्मा और सिख्या की फ़िल्म है और आप ऑलमोस्ट डन है। तो ये चीज़ की आपको आदत होती है कि डन है, बट जब तक कि ऑन पेपर नहीं होता, चीज़ें नहीं होती, आपको ये नहीं होता।
हाँ। बिल्कुल।
बाय चांस उसी दिन उसी ऑफ़िस के पास सिख्या का ऑफ़िस था, उन्होंने मुझे डायरेक्शन टीम से मिलाया, उन्होंने थम्स अप दिया। तो बस वही बॉलीवुड वाला जो फील होता है ना, मेरे साथ वो हुआ कि मेरे दिमाग में गाने बजने लगे कि यार ये करना था, और वो एक ट्रेन सॉन्ग है गली बॉय का बड़ा फ़ेमस, तो वो मेरे दिमाग में बजा <laughs> और मैं निकला था वो फीलिंग के साथ।
बिल्कुल।
तो ये बहुत ही out of the world feeling थी और ये हर बार मुझे आती है जब मैं कोई नया काम देता हूँ, लेकिन जब हम सुनते हैं कि जो हमें करना था अभी हम वो करने वाले, वो एक्साइटमेंट अलग होती है।
बिल्कुल। और वो भी धर्मा जो करण जौहर का फ़िल्म प्रोडक्शन है।
जी बिल्कुल।
तो घर वालों को मतलब कैसे आपने बताया, क्या घर वालों का मतलब किस तरह से उनकी रिएक्शन थी?
देखिए घर वालों की अगर मैं बात करूँ तो मैं उस तरीके का इंसान हूँ ना कि मैं तब बताता हूँ जब चीजें शुरू हो जाए, बिकॉज़ ये मेरी बड़े पर्दे की पहली फ़िल्म है, लेकिन इसके पहले भी मैं फ़िल्म कर चुका हूँ जो रिलीज नहीं हुई थी।
ओके। हम्म हम्म।
So I am a secretive person, मैं तब चीजें बताता हूँ क्योंकि बीइंग एन एक्टर घर वालों को बहुत सारी उम्मीदें होती है आपसे, फिर एक उम्मीद उनकी जगती है, फिर उनको डिसअपॉइंट, क्योंकि हमको तो आदत होगी ना, I am very trained in taking rejections, कि रिजेक्शन पार्ट है एक एक्टर का, लेकिन घर वालों को वो आदत नहीं होती है।
बिल्कुल। हाँ। ये बिल्कुल। नहीं होती है।
तो बताया जब शूट स्टार्ट हो गया, मेरी सिस्टर भी आए थे शूट पे, तो ये सुन के लिए भी out of the box feeling था। अब मेन फीलिंग तब होगी जब फाइनली फिफ्थ ऑफ़ जुलाई को फ़िल्म पर्दे पर आएगी।
बिल्कुल, अपनी अब तो ट्रेलर लॉन्च हो चुका है, आ, किस तरह से फ्रेंड सर्कल में आपको मतलब अभी ये हो रहा है, क्योंकि ट्रेलर आ चुका है, लोगों ने ट्रेलर देखा है।
बिल्कुल, देखिए ट्रेलर जब आता है ना, पहली बार जब आप खुद भी ट्रेलर देखते हैं ना, तो personally also I was amazed, और फिर जो लोगों के रिएक्शंस है वो आप बाहर देख सकते हैं, लेकिन जो पर्सनली फ्रेंड्स के थे उनका था ये क्या है, मतलब व्हाट इज़ दिस, मतलब सच्ची में, मतलब पूरी फ़िल्म में ऐसा है।
बिल्कुल।
मैंने बोला अब तुम फ़िल्म देखो, ये ट्रेलर है और ये ट्रेलर है, पिक्चर पाँच जुलाई को दिखेगी और उसमें काफी कुछ है।
आ, मैंने इस फ़िल्म के बारे में जितना पढ़ा उसमें ऐसा दिखाई दिया कि हॉलीवुड के साथ कुछ तो भी साझेदारी हुई है इसकी, ये पहली बार बॉलीवुड की फ़िल्म में हुआ है या इंडियन फ़िल्म में हुआ है, तो ये क्या है, मतलब क्या हुआ है?
जी एक्चुअली फ़िल्म टोरंटो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में गई थी, जहाँ पे उनका एक मिडनाइट मैडनेस सेक्शन होता है, तो वो 12 बजे से शुरू होता है।
ओके। हम्म, हम्म, हम्म।
पहली बार फिल्म ऑडियंस के सामने आ रही थी। जब ऑडियंस के सामने आई तो people were like mad for the film. वो मिडनाइट मैडनेस को डिस्क्राइब कर दिया फिल्म में। वहां से फिल्म को थोड़ा सा अट्रैक्शन मिलना चालू हुआ उस फिल्म फेस्टिवल से।
ओके।
And then Lions Gate production, Lions Gate Studios, बहुत ही फेमस स्टूडियो है हॉलीवुड का, उनके साथ फिर डील हुई है धर्मा और सिख्या प्रोडक्शन की। मैं धर्मा और सिख्या इसलिए बार बार बोलता हूँ, Sikhya production is the production जो गुनीत मोंगा, अचिन जैन ये लोग ओन करते हैं।
okay.
एंड उन्होंने अभी अभी रिसेंटली एलिफेंट विस्परर्स के लिए ऑस्कर जीता है। सो वो भी एक प्राउड मोमेंट है कि उन्होंने जीता है और इस फिल्म में हम उस प्रोडक्शन के साथ जुड़े हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल। आपके किरदार के बारे में आप क्या बताओगे? अ, जैसे आपको कहानी मतलब वो सुनाया गया होगा आपके किरदार, तो क्या लगा आपको, मतलब ये करना चाहिए और, अ, हाँ मुझे ये ऐसा कुछ था?
जी, जब देखिए, जब आप एक्टर होते हैं तो आपके दिमाग में होता है कि मुझे ये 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 करना है।
बिल्कुल।
और जब ये कैरेक्टर मेरे सामने आया तो जो हमारे डायरेक्टर है निखिल सर, उन्होंने, निखिल नागेश भट्ट, उन्होंने सिलेक्शन होने के बाद जब पहला प्रोसेस हुआ, rather than going into the film, उन्होंने मेरे कैरेक्टर के बारे में ही बात की, ये क्या है, ये पास्ट है, this is part of characterization buildup. लेकिन उन्होंने पहले ही दिन इतने अच्छे तरीके से समझाया ना, आई वाज जस्ट लिसनिंग। मेरे कुछ क्वेश्चंस थे जो मैंने उनसे पूछे एंड मैं सोच रहा था यार ये तो करना था, मतलब ये मेरे बॉक्स में कुछ ऐसे असले बारूद है जो मैं यूज कर सकता हूँ इस कैरेक्टर में और मजा आएगा।
हम्म।
नहीं तो किसी कैरेक्टर को लेके आपके मन में कभी डर होता है, अरे यार मतलब अच्छा ये कैसे करूंगा मैं, फिर किसी कैरेक्टर के लिए एक्साइटमेंट होता है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
ये उन कैरेक्टर्स में से था जिसके लिए मैं बहुत एक्साइटेड ऑलरेडी था जब ये मेरे पास आया।
बिल्कुल। आ, जब आपकी शूटिंग शुरू थी तो सेट पर कुछ यादें होंगी आपके, अच्छी भी होंगी कुछ बुरी भी होंगी, या किसी एक, अ, श-, शॉट को लेकर आपको बहुत बार उसको रिटेक, ऐसा कुछ है यादें?
बहुत सारी यादें इनफैक्ट मैं कहूँगा, एक्चुअली कई अलग अलग प्रोडक्शंस के साथ कुछ चीजें की हैं, लेकिन ये सेट का जो माहौल था जब हम शूट कर रहे थे, बहुत ही ब्रदरहुड वाला माहौल था। खासकर मैं लक्ष्य लालवानी जो इस फिल्म में लीड कर रहे हैं, जो हीरो है, उनकी ये तारीफ समझो या उनका ये पैशन समझो, उतना हार्डवर्किंग इंसान होना या उतना पैशनेट होना अपने आप में एक मतलब बेंचमार्क देखा मैंने उनके अपने काम में। तो जब भी हम लोग सेट पर होते थे, वो इंसान ऐसे हैं कि वो खुद तो ट्रेन कर रहे हैं, बिकॉज एक्शन सीक्वेंस एक ऐसा चीज है जिसमें वो एक कोरियोग्राफी है, एक अब जैसे डांस में कोरियोग्राफी, एक्शन भी एक कोरियोग्राफी है, वो एक दूसरे के केमिस्ट्री के बिना नहीं हो सकती।
बिल्कुल। नहीं हो सकता।
और केमिस्ट्री के लिए प्रैक्टिस चाहिए होती है, अंडरस्टैंडिंग चाहिए होती है, जो कि लक्ष्य अपने आप में लेकर आता है। अगर चार बार प्रैक्टिस करे, अगर मैं बोलूं यार मेरा थोड़ा परफेक्ट नहीं है, दो बार और करते हैं, चलो करते हैं, चलो करते हैं, ही इज लाइक दैट.
बिल्कुल।
और सिर्फ मेरे साथ ही नहीं, बाकी भी एक्शन जो दूसरे लोग हैं जो कभी कहीं पर ये कर रहे थे, तो ही यूज टू गो साइड में जाकर वो प्रैक्टिस करता था, खुद बारह अठारह घंटे शूट करता था। तो काफी एक्साइटिंग था। हमारा जो सेट पे माहौल था वो दोस्ती यारी का ही माहौल था। मतलब हम लोग बहुत ही चलते पूरे टाइम सेट पे। इवन जो डायरेक्टर्स है वो टीम, मतलब ये टीम अपने आप में एक पॉजिटिविटी लेकर आया था सेट पे, जो कि कंटिन्यूअसली चलती रही। मतलब आप 12 घंटे काम करके आते हैं, कोई 13 हो जाए 14 हो जाए, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। It's like being a home there. तो ये एक्सपीरियंस था।
बिल्कुल।
इंजरीज हुई, लक्ष्य को हुई, देयर वाज अ सीन जहाँ पे उनका
हाँ, जिस तरह से ये मूवी है उसमें इंजॉय होना तो जिस तरह से एक्शन है।
जी वो बहुत इंजरीज देखी है। लकीली थैंक्स टू गॉड की कोई बहुत मेजर इंजरीज नहीं हुई, लेकिन हुए हैं, लक्ष्य के इंजरी हुए। मेरे अगर सीन की बात करूँ, जैसे आपने पूछा कि ऐसा कोई था जिसमें रीटेक हुआ, तो एक एक्शन सीक्वेंस था जो कि फिल्म में बहुत इंपॉर्टेंट एक्शन सीक्वेंस है, एंड हम लोग वो कर रहे थे और वो बैठ नहीं पा रहा था।
हम्म हम्म।
मतलब practice is a different thing, but वो बोलते हैं ना कि परफेक्शन इज समथिंग डिफरेंट, कि आपको ही फील नहीं होता कि ये प्रॉपर तरीके से हुआ है, देयर इज समथिंग गैप और ये।
प्रॉपर नहीं हुआ है।
तो फिर अब मैंने डायरेक्टर को बोला सर मुझे पाँच मिनट चाहिए, उन्होंने मुझे पंद्रह मिनट दिए। फिर मैं वापस आया सेट पर और फिर हमने दो ही बार में वो सीन पूरा किया है।
बिल्कुल। रक्षस रक्षक नहीं है राक्षस है, इस तरह के कई डायलॉग भी इसमें होंगे, तो आपका पसंदीदा डायलॉग कौन सा, हमारे दर्शकों को आप सुनाइए।
मेरा पसंदीदा डायलॉग अगर मैं कहूँ तो जैसे फाइट चलाता है ना ये, ये कोई साधारण फौजी नहीं है। सो, मुझे इस लाइन में ही काफी कुछ समझ में आता है उस किरदार के बारे में, जो कि आप बाकी फिल्मों में भी देखते होंगे कि ये साधारण नहीं है, लेकिन जिस तरीके से पोर्ट्रे किया गया है, जिस तरीके से इसको लिखा गया, मुझे ये ज्यादा पसंद आया पर्सनली।
हम्म। बिल्कुल। ये ट्रेन में ही पूरी मूवी है या किस तरह का है? मतलब मूवी देखने तो हम लोग सब देखेंगे ही मूवी को, लेकिन एक छोटा सा बता दीजिए हमारे दर्शकों को किस तरह की मूवी।
जी, सेवेंटी परसेंट से ज्यादा मूवी ट्रेन में है, क्लोज कॉम्बैट मूवी है, बहुत कुछ एक ट्रेन के अंदर हो रहा है। आपने ट्रेन टू बुसान देखी है या नहीं, आई डोंट नो, बट उस मूवी में ज़ॉम्बीज थे, इसमें असली इंसान है, तो ये मिक्स है।
हम्म।
कई लोगों ने हॉलीवुड में जब रिव्यूज आए तो people said that it's Raid on a train. Raid movie एक क्लोज कॉम्बैट मूवी थी, बड़ी ही फेमस मूवी है।
बिल्कुल।
सो, ऐसे कंपैरिजन्स हुए, वो सुन के अभी एक्साइटमेंट बढ़ चुका है।
प्रॉपर इसे एक्शन मूवी कहा जाए, लव स्टोरी बेस्ड मूवी कहा जाए, क्या कहा जाए?
ये एक्शन मूवी ही है प्योरली, लेकिन एक्शन हमेशा, कोई भी एक्शन रिएक्शन इस दुनिया में कोई भी इमोशन के पीछे एक मोटिव होता है।
बिल्कुल।
इस पिक्चर में जितने भी एक्शंस है उसके पीछे का मोटिव इमोशन है, किस किस तरीके के इमोशंस है, you will see it in the film.
बिल्कुल। तो ये फिल्म हमारे दर्शकों को थिएटर में कब देखने मिलेगी, कब रिलीज होने वाली है?
पाँच जुलाई आपके नज़दीकी थिएटर में रिलीज होगी और मैं सबसे दरख्वास्त करूंगा कि आप जाइए, देखिए, ज़रूर एंटरटेन होंगे। अभी तक जो रिव्यूज़ लोगों ने दिए हैं बहुत अच्छे हैं, हम चाहते हैं आप भी जाए और अपने रिव्यूज़ शेयर करें।
बिल्कुल। क्या ये फिल्म हिंदी के अलावा और भी लैंग्वेजेस में रिलीज होने वाली है?
या जी बिल्कुल, अभी ऑब्वियसली यूएसए में रिलीज हो रही है तो इंग्लिश एंड उसके अलावा जो अदर स्टेट्स में होगा तो उनके लैंग्वेजेस के हिसाब से वो रिलीज होगी ज़रूर।
बिल्कुल। लेकिन 5 जुलाई को जो है हिंदी में ऑल ओवर इंडिया में बिल्कुल।
हिंदी में आप देखिए, ऑल ओवर इंडिया में रिलीज हो रही है, आप जाकर देखिए।
बिल्कुल, आपको आपके इस मूवी के लिए बहुत-बहुत शुभकामनाएं। और हमारे दर्शकों को आखिरी बार आप क्या कहना चाहोगे हमारे माध्यम से बताइए।
दर्शकों को आपके खासकर कहना चाहूँगा कि सबसे पहले तो BCN NEWS का बहुत बहुत धन्यवाद कि उन्होंने यहाँ पर मुझे बुलाया। आपके बहुत सारे दर्शक nagpur से हैं और मैं nagpur से बिलोंग करता हूँ और मेरी शुरुआत यहीं से हुई है, थिएटर्स भी मैंने यहीं से किया है।
बिल्कुल, और आप भी nagpur से हैं।
तो एक nagpur का रहवासी होने के नाते अब मैं जाकर एक मूवी कर रहा हूँ जो आने वाली है और जो कि अच्छी भी है। तो मैं सभी nagpur वालों से ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप जाइए और मुझे सपोर्ट करने के लिए जाइए, क्या हमारे बीच से कोई इंसान वहाँ पर है तो आप मुझे सपोर्ट करने के लिए ज़रूर जाइए।
बिल्कुल। बिल्कुल। आपका ड्रीम रोल कौन सा है? मतलब हर एक्टर के लिए होता है कि हाँ मुझे उस तरीके का रोल करना है, ऐसा कोई रोल है जो मुझे उस तरीके का रोल करना है, ऐसा ड्रीम?
देखिए, मेरा ड्रीम मतलब बेसिकली लोग ना जब जाते हैं तो सबको हीरो बनना होता था।
बिल्कुल।
मैं जब मुंबई गया था तो मुझे पहले दिन से विलन बनना था। सो लोग मुझे बोलते भी थे यार तू, मैंने बोला यार मुझे विलन बहुत पसंद है, कोई भी तरीके का विलन हो। आई थिंक देखो दुनिया में सही गलत का कोई ये नहीं होता, उसके पीछे के बैकग्राउंड्स के ऊपर डिसाइड होता है कौन सही या गलत है।
बिल्कुल।
लेकिन मैं बस ये मानता हूँ कि जो मेरे अंदर है और जो मैं बाहर दे सकता हूँ और जो मेरे ऑब्जर्वेशंस है, तो मुझे लगता है विलन एक ऐसा साइड है जो हमेशा मेरे ड्रीम रोल्स में से एक रहा है और मैं मैक्सिमम वही कर रहा हूँ। और किसी एक रोल को बोलना कि ये मेरा ड्रीम रोल है, आई थिंक वो बहुत ही ज्यादा बेसिक हो जाएगा। हाँ, मैं जरूर बोलूंगा कि मेरे ड्रीम रोल्स ऐसे हो जो कि बहुत चैलेंजिंग हो। मुझे चैलेंजिंग काम करने में बहुत पसंद आता है। मैं आपको सच बताऊं, मुझे शूट या उसके बाद के रिजल्ट से ज्यादा प्रोसेस में मजा आता है कि किस तरीके से एक कैरेक्टर को जब हम बनाते हैं, उसकी डेप्थ में हम जाते हैं, तो वो हर एक जो प्रोसेस होता है उसमें मजा आता है। तो बेसिकली बोलूंगा हर रोल जो मुझे ऑफर हो वो ड्रीम होगा मेरा।
बिल्कुल। इस विलन के पीछे का इंस्पिरेशन कौन है?
अ, अ, इस मूवी के
नहीं नहीं, आपको जो विलन बनना है मतलब
जो विलन बनना है उसके पीछे का इंस्पिरेशन पता नहीं, शायद मेरे पापा पुलिस वाले हैं तो <laughs> नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है।
ओके।
इट्स इट्स जस्ट अबाउट, देखिए आप जब एक सिनेमा देखते हैं, मैं सिनेमा से ही रिलेट करूंगा, आप जब एक सिनेमा देखते हैं तो कुछ चीजें होती है जो आपको ना, आप देखते हो और आपको मजा आती है देखकर।
<laughs> बिल्कुल।
तो हर स्टोरी में अगर स्ट्रांग विलन नहीं है तो हीरो स्ट्रांग दिखेगा ही नहीं, जब तक कि वो एक ऐसी फोर्स से नहीं लड़ रहा जो कि अनबीटेबल हो।
बिल्कुल।
तो आप देखेंगे ज्यादातर कहानियों में विलन अनबीटेबल होता है, कोई उठ के जब आता है और उस अनबीटेबिलिटी को बीट करता है तो वो उसको खूबसूरत बनाता है। तो वो जो अनबीटेबल वाला फील या वो क्रिएट करना, क्योंकि रियल लाइफ में मैं विलन नहीं हूँ, रियल लाइफ में मैं बहुत अलग हूँ, तो जो मैं रियल लाइफ में नहीं हूँ और जो मैं कर सकता हूँ तो फिर क्यों ना वो करूँ।
बिल्कुल।
इसलिए शायद मुझे वो ज़्यादा अट्रैक्ट करता था कि ये वहाँ पे प्ले किया जा सकता है।
बिल्कुल। तो रियल लाइफ कैसी है? रियल लाइफ कैसी है आपकी?
मेरी रियल लाइफ बहुत ही अच्छी है। मैं लकी हूँ कि मेरे आसपास बहुत अच्छे लोग हैं। आई थिंक लाइफ के बारे में एक ही चीज़ इंपॉर्टेंट होती है कि आपके आसपास लोग कैसे हैं, और आपके पा-, आसपास जो लोग हैं वो बेसिकली आपका खुद का रिफ-, रिफ्लेक्शन होता है।
बिल्कुल।
आप कई लोगों से मिलते हैं, लेकिन आप फिर दस से मिलते हैं तो शायद एक आपका दोस्त बनता है। तो वैसे ही आसपास के जो लोग होते हैं वो हमारा ही रिफ्लेक्शन है। तो मैं लकी हूँ कि मेरे आसपास के लोग, इसका मतलब ये नहीं कि मैं अच्छा हूँ, शायद उन लोगों के साथ रह के मैं बेहतर हूँ। तो life is good in real sense. और जो काम मैं करना चाहता था अपने लाइफ में, मैं प्रोफेशन वाइज वही काम कर रहा हूँ। एक स्पोर्ट्समैन था, फिर बैंक में जॉब की है मैंने, उसके बाद उठ के एक्टर हूँ। तो I think I am already living my dream life. कितना ऊपर जाता है इसकी कोई सीमा नहीं होती ना वैसे भी लाइफ में।
बिल्कुल। तो 5 जुलाई को जो है किल ये मूवी जो है सभी थिएटर्स में रिलीज होने जा रही है। आप भी जाइए और देखिए। ट्रेलर तो आप सभी ने देखा है, जिसके बाद रिव्यू जो है आप सभी लोगों के आ रहे हैं। कुछ हटके फिल्म जो है इस बार आपको देखने मिलेगी। और आपको बहुत बहुत धन्यवाद, आप यहाँ आए और हमारे दर्शकों को किल मूवी के बारे में जानकारी साझा की। आप देखते रहिए INBCN NEWS. नमस्कार।
Thank you.